दोस्तों, अगर आप एक अकाउंटेंट हैं या फिर एक एम्प्लॉयर तो आपको टैली और इसके फीचर्स के बारे में ज़रूर पता होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं टैली के ऐसे तीन ट्रिक्स के बारे में बताने वाला हूं जो आपको शायद नहीं पता होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं रामकेश मौर्य अपने यूट्यूब चैनल ACCOUNTSYUKTI में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में टैली के तीन ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल ACCOUNTSYUKTI को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि टैली में जो कैलकुलेटर का ये फीचर दिया हुआ है, इसका यूज़ हम लोग सिर्फ कैलकुलेशन करने में करते हैं, लेकिन आपको शायद नहीं पता होगा कि इसका इस्तेमाल किसी भी लेजर या फिर किसी भी रिपोर्ट के क्लोजिंग बैलेंस को भी देखने के लिए किया जा सकता है। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। टैली के कैलकुलेटर फीचर को यूज़ करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एन प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद मान लीजिए कि आपको किसी भी लेजर्स के क्लोजिंग बैलेंस को जानना है या फिर कैश या बैंक का बैलेंस जानना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे कैश का बैलेंस सर्च करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको कीबोर्ड पे यहाँ पे प्रेस करना है कैश और इंटर मार देना है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे closing balance of ledger cash जो कि शो हो रहा है forty eight thousand two hundred ninety rupees. अब इसको अगर आपको वेरीफाई करना है तो आपको स्केप प्रेस करना है। स्केप प्रेस करने के बाद आप गेटवे ऑफ टैली पे आ जाएंगे। यहाँ पे डिस्प्ले अकाउंट्स बुक और कैश में प्रेस करेंगे। कैश में यहाँ से आप देख पा रहे हैं forty eight thousand two hundred ninety और यहाँ पे भी आप देख लीजिए कैलकुलेटर में भी forty eight thousand two hundred ninety. इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपको यहाँ पे बैंक का बैलेंस जानना है तो यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं आप, मेरे इस कंपनी में दो बैंक शो हो रहे हैं। पहला है बंधन बैंक लिमिटेड और दूसरा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो फिलहाल मान लीजिए कि मुझे स्टेट बैंक के लेजर का क्लोजिंग बैलेंस जानना है। कैलकुलेटर में मैं यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखूंगा और यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए one lakh twenty thousand five hundred eighty show कर दिया, जो कि हमारे स्टेट बैंक का क्लोजिंग बैलेंस है। फ्रेंड्स, आपको सर्च करते समय आपको बिल्कुल सिमिलर नेम सर्च करना है और ध्यान देना है कि इस नाम से कहीं दो लेजर ना हो। इसके बाद फ्रेंड्स, मैं आपको एक डेटर के लेजर का क्लोजिंग बैलेंस चेक करके दिखाता हूँ। जैसे कि मेरा एक लेजर है यहाँ पे, जैसे कि एक मेरा डेटर है यहाँ पे संदीप इन्फोटेक।
जिसको मैं यहाँ पे सर्च करूँगा, S A N D double E P search मारूंगा और यहाँ पे संदीप इन्फोटेक का जो है क्लोजिंग बैलेंस शो कर देगा। इसके बाद फ्रेंड्स कैलकुलेटर का यूज़ हम किसी भी रिपोर्ट को भी देखने में यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप अगर आप चाहें बैलेंस शीट का भी फिगर चेक कर पाएंगे और प्रॉफिट एंड लॉस का या फिर स्टॉक का फिगर आप जानना चाहें। जैसा कि मैं पहले आपको बैलेंस शीट से सर्च करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आपको बैलेंस शीट लिखना है, यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना है। तो जैसा कि आप दिख रहा है यहाँ पे बैलेंस शीट का टोटल फिगर दिख रहा है जो कि बिल्कुल सेम है। इसी तरह से फ्रेंड्स अगर आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस के प्रॉफिट या फिर लॉस को जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सिंपली आपको सर्च करना है यहाँ पे प्रॉफिट, तो यहाँ पे प्रॉफिट शो होगा। अगर लॉस होगा तो आप लॉस सर्च करेंगे तो सिमिलरली लॉस का फिगर यहाँ पे शो होगा। मान लीजिए कि आपको किसी स्टॉक आइटम के क्लोजिंग फिगर को जानना है तो आपको सिंपली कैलकुलेटर में जाके उस स्टॉक का नाम यहाँ पे प्रेस करना है। तो जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कैबिनेट लिखता हूँ, कैबिनेट लिखने से क्लोजिंग स्टॉक में अड़तीस पीसेस शो कर रहा है, जो कि हमारा यहाँ पे भी अड़तीस पीसेस क्लोजिंग स्टॉक में है। इसके बाद जो अगला टिप्स है वो है टैली का पीरियड चेक करने का। जनरली क्या होता है फ्रेंड्स कि हम लोग कंप्यूटर में जब भी टैली यूज़ करते हैं तो पीरियड को चेक करने के लिए या फिर पीरियड को लिखने के लिए अपने कीबोर्ड से ऑल्ट एफ टू प्रेस करके यहाँ पे पूरा पीरियड लिखते हैं, जैसे कि first April two thousand twenty to thirty first March two thousand twenty one. लेकिन आपको क्या पता है कि अगर आप टैली में ऑल्ट एफ टू प्रेस करने पे यहाँ पर अप्रैल ए ट्वेंटी लिखेंगे जो कि अप्रैल डिनोट करेगा, अप्रैल ट्वेंटी, और यहाँ पे एम ट्वेंटी वन लिखेंगे जो कि मार्च ट्वेंटी वन डिनोट करेगा। इससे भी आप पीरियड चेक कर पाएंगे। मान लीजिए कि इसी तरह से आपको कोई रिपोर्ट चेक करना है तो यहाँ पे मैं डिस्प्ले डे बुक में जाता हूँ और यहाँ पे एक सिंगल एंट्री शो हो रहा है। अब मान लीजिए कि मुझे किसी इसके बाद फ्रेंड्स अगर हमें किसी और मंथ के रिपोर्ट को जानना है, जैसे मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे अप्रैल का जानना है, तो यहाँ पे हम लोग ए ट्वेंटी और टू में भी ए ट्वेंटी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे पूरे अप्रैल मंथ की जो एंट्रीज हैं वो शो होने लगी। इसी तरह से फ्रेंड्स अगर आपको मार्च महीने की एंट्रीज सर्च करनी है तो यहाँ पे एम ट्वेंटी और एम ट्वेंटी लिखेंगे तो यहाँ पे मार्च महीने की एंट्रीज शो होगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं मई महीने की एंट्रीज सर्च करने के लिए तो आपको एम प्रेस करने से नहीं होगा, यहाँ पे आपको एम ए वाई ट्वेंटी और एम ए वाई ट्वेंटी लिखना पड़ेगा। इसी तरह से जनवरी के लिए J twenty J twenty लिखना पड़ेगा और जनवरी महीने के एंट्री सर्च होगी। वहीं आपको जून और जुलाई के लिए जे यू एन जून के लिए और जुलाई के लिए जे यू एल और जे यू एल सर्च करना पड़ेगा। तो जे जुलाई महीने में यहाँ कोई एंट्रीज नहीं है, इसलिए जुलाई महीने की एंट्रीज शो नहीं हो रही है। इसके बाद फ्रेंड्स जो टैली का अगला टिप्स है वो वाउचर क्लास का है। जनरली सेल्स वाउचर मारते वक्त हम लोग यहाँ पे पार्टी नेम चूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे सेल्स अकाउंट चूज़ करने के बाद आइटम चूज़ करते हैं। क्वांटिटी लिखने के बाद यहाँ पे टैक्स रेट वगैरह जैसे कि C G S T, S G S T या फिर राउंड रहता है और तो राउंड ऑफ या फिर कोई लेजर जो होता है उसको यहाँ पे लिखते हैं। बट फ्रेंड्स टैली में एक वाउचर क्लास का फीचर है जिसका यूज़ करके हम अपने वाउचर में आसानी से ये बाय डिफ़ॉल्ट लेजर्स को यहाँ पर ला सकते हैं और हमें यहाँ पे मैनुअली टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। इसके लिए आपको गेटवे ऑफ टैली पे आना है। इसके बाद आपको अकाउंटिंग इन्फो जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे जाना है। यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन वाउचर टाइप में और यहाँ पे अल्टर करना है। अल्टर में जाने पे अगर आप चाहें सेल्स वाउचर में भी वाउचर क्लास ला सकते हैं और परचेज वाउचर में भी ला सकते हैं। तो मैं आपको सेल्स वाउचर में ला कर दिखाता हूँ। सेल्स वाउचर में जाने के लिए आपको सेल्स वाउचर में जाना है। सेल्स वाउचर टाइप में आपको यहाँ पे कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, सिर्फ लास्ट वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे नेम ऑफ क्लास लिखना है। यहाँ पे आप लिख लीजिए जी एस टी सेल्स। इसके बाद आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर एंटर करके यहाँ पे सेल्स अकाउंट चूज़ करना है। जो सेल्स का आपका बाय डिफ़ॉल्ट लेजर होगा उसे चूज़ करना है और हंड्रेड परसेंट कर देना है। इसके बाद आपको उन सारे लेजर्स को लिखना है जो आप अपने सेल्स की एंट्रीज करते वक्त में आइटम्स के नीचे यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं सी जी एस टी, इसके बाद एस जी एस टी और आई जी एस टी। इसके बाद फ्रेंड अगर ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस या कैरेज आउटवर्ड चार्जेस यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर पाएंगे, और अदरवाइज़ मैं इस केस में क्या है कि राउंड ऑफ यूज़ करूँगा। यहाँ पे एज टोटल अमाउंट राउंडिंग कर देना है। यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग वन रुपीज़ कर दूँगा और इसके बाद सेव कर दूँगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जाना है अकाउंटिंग वाउचर में। अकाउंटिंग वाउचर में जाने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से एफ एट प्रेस करना है। यहाँ पे नेम में सेल्स का वाउचर टाइप शो होगा और क्लास में आपको G S T sales choose करना है।
इसके बाद आपको यहाँ पे अपने डेटर को चूज़ करना है, स्टॉक आइटम चूज़ करना है। यहाँ पे क्वांटिटी में मैं टेन लिख रहा हूँ। और आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे C G S T S G S T हमें मैनुअली प्रेस नहीं करना पड़ा। और अगर आपके आइटम का जो रेट है वो अगर डेसिमल में रहता तो यहाँ पे डेसिमल में कैलकुलेट होने के बाद राउंड ऑफ का फिगर आ जाता, बट मेरा यहाँ इस केस में राउंड ऑफ नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे ब्लैंक है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में टैली से रिलेटेड इन तीन टिप्स के बारे में डिस्कस किया हूँ। आशा करता हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और वीडियो इम्पोर्टेंट है इसलिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद।